दोस्तो बहुत सारे लोग सोर्स चैनल बना लेते हैं बनाने के बाद सोर्स वीडियो डालना स्टार्ट कर देते हैं और इसके बाद बोलते हैं मैं सोर्स वीडियो बना कर डाल रहा हूं लेकिन मेरे वीडियो पर व्यूज नहीं आ रहा है मेरा सोर्स वीडियो सोर्स फिड में भेजा ही नहीं जा रहा है गलती कहा करे हो गलती आपने चैनल बनाने में ही की है आपने क्या किया यूटूब पर गए आपने सर्च किया यूटूब चैनल कैसे बनाए आपके सामने जो वीडियो आगया उसी एक वीडियो पर जाकर क्लिक कर दिये और वीडियो देखकर वैसे ही चैनल बना लिए भाईया उन्होंने long चैनल बनाने का तरीका बताया है कोई source चैनल बनाने का नहीं और source चैनल बनाने का तरीका बिल्कुल अलग होता है उसकी setting बिल्कुल अलग होती है जिससे YouTube को यह पता चलता है ये long का channel है ये source का channel है और जब आप long के तरीके से channel बना लोगे तो कितना भी source डाल लो आपका source speed में जाएगा कहा से क्योंकि YouTube algorithm को यही लगेगा ये तो इसका long का channel है तो मैं source speed में भेजूंगा क्यूं तो इसलिए आपको proper तरीके से source channel की जो setting होती है उस तरीके से करके आपको channel बनाने की जरूरत है और आज के वीडियो में 2024 में बिलकुल latest जो भी नई-नई setting यूटूब ने add की है सारी setting के साथ source channel कैसे आप बनाओगे source channel मैं YouTube का long channel की बात नहीं कर रहा हूँ source channel कैसे बनाओगे क्या-क्या setting करनी होती है A2Z पूरा full process अपने mobile phone में आपको बताऊंगा और जैसे जैसे start से last तक channel बनाऊंगा सारी setting वैसे ही on करते हुए उसी तरीके से बना लेना और आप फिर देखना जब आप source channel बनकर आपका तयार होगा source video डालोगे तो आपका source video source video में तुरन भेज दिया जाएगा तो क्या वो प्रॉपर तरीका है 2400 के अंदर चलिए direct में आपको mobile phone पर लेकर चलता हूँ और कैसे A2Z start से last तक source channel कौन कौन सी setting on करके आप बनाऊगे सारा कुछ चलिए मैं आपको बता देता हूँ अब देखिए सबसे पहले आपको YouTube पर आ जाना है जैसे कि मैं YouTube पर आ चुका हूँ यहाँ पर आने के बाद आपको जो नीचे profile वाला icon दिखरा है इस profile वाले icon पर जहाँ यू लिखा हुआ है ये नीचे वाले ये यू वाले section पर आ जाना है अब यू वाले section पर आओगे already आपके जो channel बने हुए हैं वा सारे आपको दिखने लगते हैं तो देखिए आपको बिल्कुल नय channel बनाना है और वो भी sorts का बनाना है तो उसके लिए मैं आपको start का process बताता हूँ क्या करना है सबसे पहले आपको यहाँ पर नय चैनल पर click बनाना है न तो मैं plus वाले icon पर click करूँगा और click करने के बाद यहाँ पर verify का बोल रहा है तो मैंने अपना finger लगा दिया verify कर लिया अब यह अपना checking info करके बता रहा है अब देखिए यहाँ पर मैं आ चुका हूँ तो सबसे पहले नया channel बनाने के लिए आपको एक नया mail बनाने की जरूरत परती है अब नया email कैसे बनाओगे वो चीज समझो उसके लिए जैसे मैं आया यहाँ पर आ जाओगे तो लिखा गया है नीचे क्या create account करके तो मैं अपना email यहाँ पर कोई पुराना वाला नहीं डालूँगा बलकि create new एक नया email बनाओँगा तो मैं create account पर यहाँ पर क्लिक कर लूँगा अब यहाँ पर क्लिक करूँगा for my personal use for work or my business तो भाई personal use के लिए बनाना है तो मैं for my personal use उपर वाले option पर क्लिक कर लूँगा अब यहाँ पर जब क्लिक करूँगा तो मेरा first name और surname यह सारा पूछ रहा है अब देखिए यहाँ पर मुझे एक channel बनाना है यानि channel का नाम बनाना है तो मैं channel के नाम से ही अपना email ID बना लेता हूँ आप जिसके भी नाम से बनाना चाहते हो बना सकते हो अब मुझे मान चलिक कोई channel बनाना है तो मैं बनाने वाला हूँ जैसे मैं परताबगड का हूँ तो मैं यहाँ पर अपने channel का नाम simply डाल लेता हूँ तो मैं डालूँगा यहाँ पर प्रताबगर और इसके बाद प्रताबगर टेक और नीचे सरनेम में वर्ड डालूँगा ठीक है क्योंकि मेरे चैनल का नाम मैं रखूंगा प्रताबगर टेक वर्ड ऐसा ही करके मतलब ऐसा ही बना रहा हूँ ये चैनल आपको बना कर सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे आपको एक सही तरीके समझ भाए या फिर मैं प्रताबगर टेक वर्ड ना लखके प्रताबगर सौड्स वर्ड मैं लिख देता हूँ आपको बनाना है अब चैनल के नाम से बनाना है तो चैनल के नाम से अपना नेम और सरनेम डाल लेना या फिर अपने नाम से mail बनाना है तो अपना नाम और surname डाल लेना अब डालने के बाद यहाँ पर अपना data of birth डाल लेना जैसे मैंने ही डाल लिया है ऐसे random ही तो अब अपना data of birth डाल लेना फिर gender पर जाना जो mail female हो वो डाल लो तो भाई जैसे मैं हूँ, मैं अपना mail यहाँ पर select कर लेता हूँ, तो mail select करने के बाद मैं का करूँगा, यहाँ पर next पर click कर लूँगा, अब यहाँ पर click करने के बाद, आपके सामने पूरा यहाँ पर option आ जाएगा, मुझे तीन यहाँ पर mail दिखा रहा है, कि आप कौन से य select करने के बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर जाकर next पर click कर लिया, मैंने यहाँ पर इसलिए blur किया हुए, क्योंकि mail है तो mail को blur करना है, तो आपको जो mail रखना है वो आपना select कर लीजेगा, करने के बाद यहाँ पर password डालने का option आ रहा है, तो password आपको जो रखना है वो डाल लीजिए, लेकिन एक बार का ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या लिका गया है, creator strong password भी था mixture of letters, number and symbol, तो आपको ऐसा password डालना है, जिसमें letters भी हो, number भी हो, और symbol भी हो, तो मैं यहाँ पर एक password पहले नाम का अपना एक डाल लेता हूँ, जैसे कुछ भी मैं नीचे आ जाता हूँ, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, yes I am in, तो यहाँ पर मैं क्लिक कर लूँगा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद मेरा ये, जो मैंने mail बनाया है, वो mail दिख रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर next पर क्लिक करूँगा, यानि मेरा mail बन चुका है, ब मैंने नया बिल्कुल बनाया हुआ है, प्रताबगर सौर्स वर्ड, बिल्कुल नीचे चैनल मेरा दिखने लगा है, नीचे वाले पर, तो मैं क्या करूँगा, उसी पर क्लिक कर लूँगा, सेम आपको भी वैसे ही कर लेना है, अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद, आपका य नीचे उप्सन दिख रहा है न, क्रियेटर चैनल करके आपको इसी क्रियेटर चैनल वाले उप्सन पर क्लिक कर लेना है, अब यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा हुआ है पिक्चर, जो आपको अपना, मतलब प्रुफाइल पिक्चर रखना यहाँ से मैं लगा सकता हूँ, जैसे गैलरी में कोई फोटो है, वहाँ से ले लीजीए, अभी तुरंत खीचना है, तो कैमरे से खीच के लगा दीजीए, तो यहाँ से चूच करोगे, तो आपको जो प्रुफाइल पिक्चर है, वो लग जाएगा, इसके बाद जैसे नेम आ रहा है, मैंने एक दम यूनीक नेम रखा, प्रताबगर सौट्स वर्ड, तो मैंने ये रखा, तो आपको क्या करना है, हैंडल पर आना है, अब आपको हमेशा ध्यान देना है, कि आपके चैनल का सेम नाम कोई और ना बना पाए, देखिए, नाम तो बना सकता है, लेकिन म मिलना, अब जैसे मैंने यूनीक नाम रखा, प्रताबगर सौट्स वर्ड, तो मेरा हैंडल सेम हो ही आ गया, प्रताबगर सौट्स वर्ड, अब यही पर अगर कोई और चैनल बना के यही नाम ले लिया होता, तो मेरा 01, 02, 04, कुछ न कुछ ऐसे लगा के तम मिलता, तो आप नाम चैनल का नहीं रखना है, आपको ऐसा नाम रखना है, जिस चैनल का handle, सेम टू सेम अवेलबल हो, जैसे मैंने यूनीक नाम रखा, सेम हैंडल मुझे मिल गया है, प्रताबगर सौट्स वर्ड, तो आपको ऐसा ही handle यहां पर रखना है, क्योंकि नाम यूनीक रहेगा, त आपको वही handle मिल जाएगा यहां से चाहो तो अपना handle change भी कर सकते हो जाकर जो भी आपको change करना है तो मुझे change करना नहीं है क्योंकि मेरे नाम का मिल गया है तो अच्छी बात है इसको क्या करूँगा save आले पर click कर लूँगा और लिखा भी है अगर आप ध्यान दोगों क्या लिखा है choose your unique handle by adding letters and number तो आपको handle अपना unique रखना है और unique handle तब होगा जब नाम unique होगा तो हमेशा जो channel का नाम रखो कुछ अलग हटकर रखो जिससे आपको उसी नाम का handle मिल जाए अब देखे मेरा यहाँ पर channel का मैंने अपना लगा लिया है अब मैं simply create channel पर click करूँगा अब मैं create channel पर click करूँगा तो मेरा जो channel है वो बनकर तयार हो जाएगा जैसे मैं दिखाओं तो मेरा जो यह channel है बनकर आ चुका है अब मैं इस चैनल पराऊंगा तो इस तरीके से आपको दिखने लगेगा अब मेरा ये बिल्कुल नया फ्रेश चैनल बनके तयार हो चुका है तो आपको एक option दिखेगा ये पेन वाला icon दिख रहा होगा manage video के बगल में पेन वाला icon इस पर click करोगे तो channel की setting वगारा कर सकते हो क्या setting कर सकते हो जैसे अगर channel का banner आप लगाना चाहते हो तो ये जो banner वाला पूरा दिख रहा है इसमें आपको banner वाले पर जाकर आप banner लगा सकते हो जैसे ये वाला जो camera दिख रहा है कोने में इस पर जाकर click करोगे तो यहाँ पर take a photo, choose from your photos, यानि जो photo खीचे हो, वहाँ से आप channel का binary ले सकते हो, और profile वाले पर click करोगे, तो यहाँ पर click करोगे, तो यहाँ पर click करके अपना photo, चाया camera से चाया gallery से select करके अपना profile का photo लगा सकते हो, handle अगया देखी लिगे channel URL यहाँ पर दिख रहा है, इसके बा मान के चलिए, मैं जो channel बना रहा हूँ, उसमें मैं sorts जो वीडियो बनाऊँगो, वो fact का बनाऊँगा, मतलब बनाऊँगा नहीं, वैसे आपको बता रहा हूँ, जैसे आप जो भी बनाऊँगे, वो आपको लिख लेना है, जैसे मैं लिख दूँगा, मेरे channel पर आप सभी को fact का sorts बीडियो देखने को मिलेगा, ऐसे मैंने description में लिख लिए, तो आप भी अपने description में, यहाँ पर जाकर लिए सकते हो, कि आपका, मतलब किस तरीके का content आप बनाऊँगे, और साथ ही साथ, जब आपका channel बढ़ा हो जाता है, तो यहाँ पर जाकर आप business inquiry में अपना email वग contact करता है, तो अभी तो channel नहाँ है, फिलाल अभी जरूरत नहीं है, जब आपका channel बढ़ा हो जाएगा, तो उस time यह सारी चीज़े add कर लेना है, यह चीज़ करने के बाद मैं save पर click करूँगा, तो मेरा जो description हो जाएगा, देख सकते हो description में add हो चुका है, अब एक नीचे दि देख पाएगा कि मैंने किस channel को subscribe किया हुआ है, अब यहाँ पर अगर off कर दोगे, तो आपके जो subscriber है, वो भी देख सकते हैं कि आपने किस channel को subscribe किया हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, इसको on कर दूँगा, आपको भी on करके यह रखना है, अब यह on करने के बाद आप क्या कर आपके चैनल का जैसे देख सकते हो अभी कोई एनलिटिक्स नहीं दिखरा है जब आप वीडियो डालने स्टार्ट करोगे तो यहां से आप डारेक्ट एनलिटिक्स देख सकते हो कि कितने आपके व्यूज आए, कितना वाच्ट राइम कंप्लीट हुआ, कितने सस्क्राइबर म सारा कुछ यहां से अनलिटिक्स भी आप देख सकते हो, अब जैसे मेरा यहां पर चैनल क्रियेट हो गया है, अब क्रियेट का ओप्षन जो यह दे रहा है, यह क्रियेट ओप्षन है वीडियो का, अब मैं इस क्रियेट वाले ओप्षन पर क्लिक करूँगा, तो यहां पर मै create a source लिखा गया है, upload a video लिखा गया है, तो यहाँ पर मैं अपना source और video upload कर सकता हूँ, और साथ में go live और create a post का भी option है, अब यहाँ पर आप community post चैनल बनाते ही डाल सकते हैं, जैसे create a post पर मैं जाओंगा, तो मैं अपना community post तुरंट डाल सकता हूँ, पहले क्या था कि पहले 500 subscriber पर यह मिलता था, अभी यह वैसे मिलने लगा है, अब देखी, यहाँ पर आपको क्या करना है, create वाले option पर जाना है, अब अगर go live पर मैं जाओं, तो go live पर अगर आप यहाँ पर देखोगे, क्या लिख्या गया है, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से cancel कर दूँगा, तो इस तरीके से क्या हुआ मेरा, मेरा जो channel है, यह बन कर तयार हो चुका है, अब channel सिर्फ बन कर तयार हुआ है, अभी इसकी setting सारी कुछ बाकी है, और main setting, जो आपके channel को short channel बनाएगी, वो सारा कुछ बाकी है, तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको क्या करना है, back आजाना है, back आने के बाद आपको यहाँ पर चला जाना है, chrome के अंदर, तो मैं यहाँ पर chrome पर आ चुका हूँ, chrome पर आने के बाद आपको क्या करना है, इस Chrome पर मैं एक नया टैब लेता हूँ, अब देखिए Chrome पर आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है, जो मैं सर्च करना हूँ, studio.youtube.com, studio.youtube.com आपको लिखकर यहाँ पर सिंपली सर्च कर लेना है, अब यहाँ पर सर्च करके क्या होगा, कि आपके जो चैनल का YT Studio है, Chrome के अंदर open हो जाएगा, जिससे आप सारी सेटिंग कर पाओगे, अब जैसे इस तरीके से आजाएगा, तो आपको 3.0 पर जाना है, यहाँ पर जाने के बाद डेक्स्टॉप साइट लिखा हुगा, इस पर मैं क्लिक करूँगा, तो मेरा YT Studio Chrome के अंदर open हो जाएगा, अब open ह होने के बाद, यहाँ इस तरीके से आपको सारा functions दिखेगा, जैसे देख सकते हो, 0 subscriber हो गए रहा, सारा कुछ लिखे हुए है, अब मुझे यहाँ पर सेटिंग करनी है, जिससे YouTube को यह समझ में आये, कि इस भाई साब का चैनल जो बना है, वो Sorts का चैनल है, और जो वीडियो होगे, तो आपका यह सेटिंग वाला open होगा, अब देख सकते हो, यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग है, जैनल, चैनल, अपलोड, डिफॉल्स, पर मिरिसान, यह सारा कुछ है, तो अभी मैं जो जो बता रहा हूँ, वो चीज करिए, यहाँ पर जैनल में currency, US dollar लिखा हुआ है तो इससे कुछ मतलब है न, US dollar लिखे रहने दीजिए, यह हमें general से मतलब नहीं है, हमें channel की setting करना है, तो channel वाले पर आ जाऊँगा, अब देखी channel पर आने के बाद, यहाँ पर तीन setting दिख रही है, basic info, advanced setting, feature eligibility, अब basic setting में देख सकते हो, country of residence कुछ भी select नहीं है, तो आप जिस country के हो, उस country को यहाँ पर पहले जाकर select करो, basic वाले में, country of residence में मैं जाऊँगा, और यहाँ पर हर एक country यहाँ पर मिल जाएगा, जहाँ पर भी YouTube चलता है, तो मैं I नाम से जाऊँगा, अपना देख इंडिया, यहाँ पर है, मैं India select कर लिया, इसको select करने के बाद, नीचे keywords लिखा हुआ है, यह बहुत जरूरी चीज है, क्योंकि इसी से आपका channel search में जाता है, और YouTube algorithm को यह पता चलता है, कि इन भाई साहब का channel sorts का है, और किस type का यह category का video बनाते हैं, तो इनका video किस audience के पास भेजना है, यह सारी चीज है, इसी keyword से, मतलब कि जो algorithm है, उसको समझ में आता है, तो इसको लिए आपको एक proper keyword डालना है, क्या डालना है, मैं बता रहा हूँ, सब से पहले आपको अपने channel का नाम डाले ना है, जैसे मेरे channel का नाम क्या है यहाँ पर, परताबगड source word, मेरे channel का नाम है परताबगड source word, पहला मैं इसको tag बना लूँग, keywords के अंतर तीरवाल आइकॉन इसको क्लिक करूँगा तो क्या होगा तीरवाले से मेरा एक टैग बन गया अब जितना आपके वर्ड्स का नाम है उसको अलग-अलग लिख लिए जैसे मेरा है परताब गड़ सौट्स वर्ड परताब गड़ वर्ड ये मैं आगे पीशे करके इसको लिख कर इसको भी एक टैग बना लेता हूँ अब इसको एक और मैं आगे पीशे करूँ तो वर्ड परताब गड़ सौट्स एक टैग में इसको बना लेता हूँ मेरा ये काम हो गया जिससे मेरा चैनल सर्च में जाएगा ये वाला काम मेरा निपट गया आपको भी ऐसे ही काम अपना कर लेना है यानि जो भी आपका चैनल का नाम है ऐसे ही अलट पलट के पूरा ऐसे लिख देना है जिससे आपका चैनल सर्च में जाएगा अब ये चीज कर पर समझ में आता है यूट् diplom को किसका source का है कि long का है क्या करना होगा समझीएगा सबसे पहले आपको यहाँ पर डालना होगा source क्यों कि आप source video बना होगे तो source आपको पहला tag source डालना है इसके बाद आपको डालना है YouTube source दूसरा YouTube source डालना है इसके बाद तीसरा क्या डालना है Sorts Video ये डालने ना है और तीसरा YT Sorts ये डालने ना है ये मेरे चार हो गए Sorts, YouTube Sorts, Sorts Video, YT Sorts ये आपको भी डालने ना है ये डालने के बाद YouTube का ये अल्गोरिधम तो समझ गया कि भाई इनका चैनल Sorts का है लेकिन क्या content बनाएंगे किस audience के पास भेजना है कि fact बना रहा है तो fact देखने वाले कोई पास भेजना है blog बना रहा है तो blog देखने वाले के पास भेजना है ये चीज कैसे समझेगा उसको भी आपको बताना पड़ेगा कैसे बताओगा जैसे मैं fact बना रहा हूँ तो मैं क्या आप यहाँ पर लिखूँँगा मैं लिखूँँगा fact पहला तो मैं ये tag बनाऊँगा दूसरा fact video ये मैं बनाऊँगा इसके बाद लोग बहुत सारे जैसे मैं fact बनाऊँगा तो random fact भी बनाऊँगा आप अगर cooking वगारा करो हो तो इस तरीके से आप भी अपना tag डाल लो ब्लॉग वाले हो तो ऐसे डाल लो मिनी ब्लॉग वाले हो तो ऐसे ही डाल लो मतलब जहां मैं fact लिख रहा हूँ आप ब्लॉग और मिनी ब्लॉग लिख लो यानि जो आपका channel है ऐसे ही पर वो चीज लगा कर ऐसे ऐसे tag बना लो अब यहां पर मैंने fact in Hindi लिख लिया यह सब लिखने के बाद मैं fact जो बनाऊंगा कैसे बनाऊंगा? sorts बनाऊंगा तो मैं क्या करूँगा? fact, sorts यह लिखूंगा fact, sorts, video यह लिखूंगा इसके बाद sorts, fact, video यह मैं लिखूंगा इसके बाद माद चली मुझे horror fact बगारा बनाना है तो मैं लिखूंगा horror fact sorts, यह मैं लिख लूँगा यानि जो आपका channel है, जिस तरीके का content आप बनाऊंगे, वो सारे content को यहां पर mention कर दो, जिससे YouTube को यह समझ में आए, कि यह fact बनाएगा random fact बनाएगा, horror fact बनाएगा Hindi में fact बनाएगा, तो किस audience के पास भेजना है जैसे facts, sorts यह सब लिख दिया तो YouTube को यह समझ में आजाएगा कि यह जो बनाएगा, वो fact का sorts, video बनाएगा, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना keyword बगारा, डाल लेना है अब मैंने यह सारा कुछ डाल लिया डालने के बाद, मैं simply इस पर save पर click कर दूँगा, क्योंकि जो चीज़े यहाँ पर add किया, वो save हो जाए अब save पर click करने के बाद, फिर से मैं उससी कर लिया है, अब मैं advanced setting पर आऊंगा advanced setting में क्या लिखा गए हो है, यहाँ पर लिखा होगा, do you want to set your channel made for kids अब यहाँ पर, अगर आप हार एक वीडियो में review करना चाहते हो कि यह बच्चों के लिए बना है या नहीं तो यहाँ पर यहाँ पर जो click है I want to review the setting for every video उसको ऐसे ही रहने दो, और अगर आप ऐसा वीडियो बनाते हो जो सिर्फ बच्चों के लिए ही है, जान रहे हो कि वो बच्चों के लिए ही मैं इस channel पर वीडियो बनाऊंगा तो yes वाला select कर लो और अगर आपका ऐसा वीडियो है जो बच्चों के लिए नहीं है तो no वाला select करो, जैसे मैं fact वीडियो बनाऊंगा तो छोटे बच्चे देखेंगे रहे ही, तो मैं no पर select कर सकता हूँ लेकिन मैं यहाँ पर I want to review my setting for every video यही रहने देता हूँ तो यही आपको रहने देना है, फिर आपको नीचे आना है यह सारा जो आपको option दिख रहा है, इस पर कुछ भी आपको नहीं करना है अब तीसरे पर feature visibility आ जाती है, इस पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद देख सकते हैं, पहला वाला option मेरा enable दिखा रहा है तो यह सब verify करना जरूरी है, कैसे verify करोगे, verify यहाँ पर phone number पर click करोगे यहाँ पर click करने के बाद क्या होगा, कि आपका जो channel होगा, यहाँ पर देख सकते हो, open होकर यहाँ पर आ जाएगा तो उस mobile number पर code आ जाएगा, उस code कर डाल कर जब मैं submit कर दूँगा, तो मेरा verification यह complete हो जाएगा अब देखिए ध्यान से समझेगा, 2024 के अंदर जो आपका mobile phone है, उससे आप सिर्फ दो channel को verify कर सकते हो एक साल तक, जब दूसरा साल लग जाएगा, तो उसके बाद और channel आपके जो है उनको verify कर सकते हो, लेकिन एक साल में एक mobile number से सिर्फ दो channel verify कर सकते हो, अब देखिए, आपके mobile number से माचली channel verify है, पहले ही, अब नहीं हो रहा है, तो आपके मम्मी का होगा, पापा का होगा, जि आपका verify channel हो जाएगा, तो इस तरीके से verify यहाँ पर कर लेना, अब मैं यहाँ पर back option पर आ जाता हूँ, जो मैं बताने वाला हूँ, अब यहाँ से verify कर लोगे, तो यह enable आपका हो जाएगा, यह चीज़ समझ लिए, अब नीचे आया हुआ है, advanced feature करके, मैं इस पर click करूँग अब देखी, यहाँ पर advanced feature पर अगर मैं देखूँगा, तो यहाँ पर भी मेरा on वगारा नहीं है, अब देखी, इसको अगर on करना चाहते हो, तो यहाँ से direct जो आपको access feature करके option दिख रहा है, अभी देख सकते हो, यहाँ पर मुझे blank दिख रहा है न, जब मैं यहाँ verify phone number कर लूँगा, तो यह मेरा यहाँ पर जैसे यह blue blue दिख रहा है, इसी तरीके से मुझे दिखने लगेगा, मैं इस पर click करूँगा, यहाँ पर click करने के बाद, अगर मैं verify करना चाहता हूँ, तो अपना चेहरे से एक video बना कर, यहाँ पर उससे भी कर सकता हूँ, क्योंकि देख बनाना स्टार्ट करोगे, दो चार दस video डालोगे, तो automatic verify हो जाता है, इसकी कोई भी जरूरत नहीं होती है, सिर्फ main होता है, यह verify phone number वाला यह कर लेना आपका काम हो चुका है, तो यहाँ पर सारा कुछ करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका save होई चुका है, advance में कुछ आपने change नहीं किया था, यह सारा कुछ आपको कर देना है, अब करने के बाद, तीसरा में आता है upload defaults, यह option भी बहुत जरूरी है, मैं इस पर click करूँगा, अब इसमें क्या क्या जरूरी setting है, वो चीज़ समझीए, अब मैंने upload defaults में click किया, यहाँ पर देखो कि क आया हुआ है, basic info और advanced setting, basic info में title आया हुए, कुछ नहीं करना है, description में कुछ नहीं करना है, visuality में कुछ भी नहीं करना है, इसके बाद यहाँ पर tags वगर आया हुआ है, तो देखें, tags में ध्यान दीजिएगा, अगर आप shorts चैनल बना रहे हो, तो जो वीडियो डालोगे, shorts का जाहे के लिए डाल रहा हूँ, जिससे YouTube को यह पता चले, यह shorts का चैनल है, यह shorts का वीडियो डालेगा, और इसको मुझे shorts फीड में भेजना है, तो मैं दूसरा tag, whitey shorts कर लूँगा, तीसरा tag, YouTube shorts कर लूँगा, यह मैंने लिख लिया, अब इसके बाद मैं fact वीडियो डालोग तो चौथा tag fact कर लूँगा, और यह भी तीर वाल icon करूँगा, बन जाएगा, अब आपको क्या करना है, shorts, whitey shorts, YouTube shorts डालके, cooking का वीडियो डालोगे, तो cooking वीडियो लिख लो, mini blog डालोगे, mini blog लिख लो, और इसके लाब और कोई वीडियो, comedy, roasting डालोगे, तो वो लिख लो, य यहाँ पर आने के बाद, देख सकते हो, मैं setting वाल icon पर, यहाँ पर मैं click करूँगा, setting वाल icon पर, यहाँ पर आने के बाद, फिर से मैं upload default में जाऊँगा, upload default में आने के बाद, यहाँ पर मैंने जो tags लगाया है, वो सारा कुछ लग चुका है, क्योंकि मैंने save कर लिया, अब मिलेगा बगल में advanced setting, इस advanced setting पर आपको click कर लेना है, अब यहाँ advanced setting पर click करोगे, तो देख सकते हो, license वगारा जो लिखा गया है, इसे रहने दीजिए, video language आपको नीचे दिखेगा, देखिए, language and caption certification में, तो यहाँ पर देखिए, लिखा हुआ है video language, मैं क्या करूँगा, भा इसे लोगों के पास भेजा जा रहा है, जैसे इंडिया में ही, भेज दिया गया है, महाँ चलिए कलकत्ता, आप हिंदी में video बनाया हो, वो बेंगॉली बोलता है, उसके पास video गया, उसने video open किया, अरे हिंदी में बोल रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं क्या अपने video का language select करना जरूरी है, जिससे सामने वाला यूटूब है, उसके algorithm को पता चले, कि इसका video हिंदी में है, तो जो हिंदी समझता है, उसी के पास भेजना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ बीडियो language पर यहाँ पर जाने के बाद, यहाँ पर मैं जाँगा, और करूँगा, और हिंदी है, तो मैं ऐसे alphabet के साफ से दिया गया है, तो जी के बाद एच आता है, तो यहाँ पर देख सकते हो, गुजराती वेगारा भोजपुरी सारा language मिल जाएगा, तो मेरा हिंदी है, तो मैं हिंदी करके आ रहा है, मैं हिंदी यहाँ पर select कर लूँगा, द होता है, क्योंकि fact के माद्यम से आप लोगों को सिखा रहे है, तो education मैं select कर लूँगा, आपका जो category है channel का, वो category आपको यहाँ पर select करनी है, अगर आपको channel category कैसे मतलब निकालते हैं, आपको नहीं पता कि मेरे channel की क्या category होगी, तो उसके लिए मैंने proper एक detail video बनाया हुआ है, description में link दे दूँगा, ये video देखने के बाद जाकर उसको देख लेना, आपके channel की category आपको पता चल जाएगी, तो यहाँ पर जैसे fact का है, तो मैं education यहाँ पर select कर लिया, और select करने के बाद भाई साब मैं यहाँ पर save पर click कर दूँगा, अब मैंने यहाँ पर save पर click किया, मेर यह सारा कुछ आपने करही लिया, so how many viewers like the video कितने लोगोंने की यह दिखाना चाहते हो, तो इसको ON रहने देना, अगर इसको हटा दोगे,το कितने लोगोंने like की है, यह हट जाता है, तो भाई इसको ON रहने देना, कितने लोगोंने like की है, यह दिखना चाहिए, तो आपको क् पर सेपर मैंने क्लिकी कर दिया, इसके अलावाँ आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, आपका सारा का सारा काम हो चुका है, अब देखिए यहाँ पर अगर आप आओगे, यहाँ पर थोड़ा सा जूम करोगे, थोड़ा सा और कु आपको मिलते हैं अब देखिए ले आउट में भी आप चीज़े यहां पर आड़ कर सकते हो क्या पहला है चैनल ट्रेलर फॉर फॉर पीपल हूँ है यह फीचर वीडियो फार रिटर्निंग भी सस्क्राइबर दो करके लिखा गया है अब देखिए इसका मतलब यह है कि जो आड़ पर जाओगे तो यहां पर जैसे मैंने अभी कोई वीडियो डाला नहीं है तो कोई नहीं दिख रहा है जब आप वीडियो डाल दोगे आपको सारा वीडियो आपको दिखने लगेगा तो वो वीडियो कर यहां से सिलेट करोगे तो जो आपके चैनल को सस्क्राइब क किया है अगर पहली बार आपके चैनल पर जाता है तो अच्छी वीडियो दिखेगी तो उसके जो सामने वाला होता हो उसके उपर एक अच्छा इंप्रेशन जाता है तो सस्क्राइब भी कर लेता है तो यह चीज यह आपको कर लेनी है और यह सब करने के बाद आपको क्या करना है ब्रेंडिक पर आओगे तो ब्रेंडिंग में आकर अपना क्या कर सकते हो अपलोड में जाकर अपना प्रोफाइल पिक्चर यहां पर लगा सकते हो banner का photo यहां से भी लगा सकते हो upload में जाकर banner image लिखा गया है और तीसरा है video watermark अब इसका क्या मतलब है आप देखते होगे किसी का भी वीडियो तो नीचे एक watermark छोटा सा दिखता होगा जैसे आप मेरा देख रहे होगे तो last में आपको छोटा सा subscribe दिख रहा होगा बहुत साई लोग अपने channel का logo लगा देते हैं कोई subscribe लगा देता है जैसे मेरा कोने में subscribe दिख रहा होगा तो यह आप अगर लगा दोगे तो आपके पूरे channel का जो भी वीडियो रहेगा हर एक वीडियो के last में मतलब कोने में पूरे एक वीडियो में दिखता रहेगा मतलब वीडियो के अंदर आपको वो चीजे छोटी सी दिखती रहेंगे तो watermark के अंदर वीडियो का वो भी आप लगा सकते हो और basic info में जाओगे तो यहाँ पर नाम मेरा handle दिख रहा है यहाँ से भी change कर सकते हो description मैंने पहले ही डाला हुआ है वो भी आप डाल सकते हो channel URL है और यहाँ पर आपको link बगार अगर add करनी है देख सकते हो link आया हुआ है add link अब link में क्या add करोगे जैसे मैं add link पर अगर click करूँगा तो यहाँ पर क्या आया हुआ है यहाँ पर जैसे मैं अपना Instagram का link डालना चाहता हूँ तो मैं link के title में Instagram लिखूँँगा और यहाँ पर उसका URL डाल दूँगा दूसरे पर जाकर Facebook लिखूँँगा Facebook का URL डाल दूँगा इससे क्या होगा कि जो आपके audience होंगे जो subscriber होंगे उनको आपको जो social media link होगा वो यहाँ से मिल जाएगा तो वो क्या करेंगे आपके social media accounts हैं वहाँ पर भी जाके आपके follow कर लेंगे आपको तो यहाँ से आप link वगार आइड कर सकते हो आइड करके यहाँ पर simply save पर click करोगे यानि publish वाला option जो आपको दिख रहा है इस पर click करोगे आपका link वगार आइड हो जाएगा तो 2024 में आप कैसे proper setting के साथ अपना source channel बनाओगे सारी setting के साथ A to Z चीज़े मैंने आपको समझा दी हैं आपको कैसा लगा यह वीडियो कॉमेंट करके अपनी राय जरूर देजीगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो बीना बोले लाइक कर दीजेगा क्योंकि आपको लाइक की मेरे लिए motivation होता है और चैनल पर नहीं हो चैनल से नहीं जुड़े हो तो subscribe बटन दबा के बगल में जो घंटी दिया गया है उसको दबाकर all पर सेलेट का लीजेगा जिससे मैं जो भी आगे वीडियो लाऊं सारा notification आप तक जाए और सही knowledge के साथ आप YouTube जर्नी में आगे बढ़ पाओ और यहाँ पर दो और वीडियो आपको मिल जाएंगे कि source वीडियो कैसे सही तरीके से upload करते हैं, source वी